अगर आप भी अपने आधार कार्ड में mobile number link करना चाहते हैं, यानी कि आप अपने आधार कार्ड में नया mobile number जोड़ना चाहते हैं, mobile number को बदलना चाहते हैं, तो किस प्रकार से आप अपने आधार कार्ड में नए mobile number को लिंक कर सकते हैं, mobile number को जोड़ सकते हैं, इसकी कंप्लीट प्रोसेस आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो पे बने रहें। आधार कार्ड में mobile number जोड़ने के लिए आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है और सर्च बार में आपको सर्च करना है ask one U I D I. आपको सिर्फ ये टाइप करना है ask one U I D I. जैसे आप सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद देखेंगे आधार सेवा केंद्र यू आई डी, तो सिंपली आपको फर्स्ट वाले इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप इस वेबसाइट पे आएंगे। इस तरह का इंटरफेस आपको इस होम पेज आपको दिखाई देगा। इस होम इस वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम आपको दे देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आधार अपडेट, न्यू आधार, यहाँ पे ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे देखेंगे mobile number, तो सिंपली यहाँ पे आपको एक mobile number फिल करना है और नीचे जो कैप्चा कोड दिया हुआ है इसको फिल करके जनरेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। चलिए यहाँ पे हम आधार कार्ड में mobile number link करके आपको बताने वाले हैं। तो यहाँ पे एक mobile number हम फिल करेंगे। mobile number यहाँ पे आप फिल करने के बाद आपको नीचे जो कैप्चा कोड फिल कर देना है, जो कैप्चा कोड दिया हुआ है इसको फिल करना है। उसके बाद आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही देख सकते हैं success one time password OTP has been, आपका जो mobile number है उस पर भेज दिया गया है। आपको ओटीपी यहाँ पे नीचे एंटर करना है और नीचे आपको देख सकते हैं वेरीफाई ओटीपी का जो ऑप्शन दिखाई देगा, आपको ओटीपी फिल करने के बाद वेरीफाई ओटीपी के इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप नेक्स्ट होम वेब पेज पे आएंगे, जिसमें आप देख सकते हैं रेसिडेंट टाइप, यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई देंगे, resident and non resident of India. तो सिंपली यहाँ पे दोनों ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको ऑप्शन चूज़ कर लेना है। उसके बाद देख सकते हैं आधार नंबर, तो सिंपली आपका जो आधार कार्ड नंबर है जिसमें आप mobile number link करना चाहते हैं वो आधार कार्ड नंबर यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद नेम ऑन आधार, यानी कि आपके आधार कार्ड पे जो नेम है आपको करेक्ट नेम यहाँ पे फिल करना है। जो आधार कार्ड पे नाम है आपको वही नाम यहाँ पे आपको फिल करना है। और एप्लीकेंट यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपका सिलेक्ट रहने देना है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट है डॉक्यूमेंट। उसके बाद यहाँ पे स्टेट का चयन करना है, आपका जो भी स्टेट है सारे स्टेट यहाँ पे दिए हुए हैं, जिस स्टेट से आप हैं आपका जिस स्टेट का आधार कार्ड है वो स्टेट चूज़ करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिटी का चयन करना है, आपकी जो भी सिटी है उसका चयन यहाँ पे आपको कर लेना है। उसके बाद आधार सेवा केंद्र यहाँ पे नीचे आपको दिखाई देगा, सिंपली यहाँ पे आपको आधार सेवा केंद्र का ऑप्शन भी सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा सिंपली, तो आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे कॉर्नर में आप देखेंगे नेक्स्ट, तो सिंपली आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखेंगे सिलेक्ट फील्ड ऑफ be update, यानी कि आप जो अपडेट करना चाहते हैं, नेम अपडेट करना चाहते हैं, gender, new mobile number, email ID, address, date of birth, biometric photo, iris, fingerprint, यहाँ पे आप सारी चीज़ अपडेट कर सकते हैं घर बैठे। तो सिंपली अगर हम यहाँ पे mobile number का बताने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे mobile number हमें न्यू लिंक करना है, नया mobile number यहाँ पे ऐड करना है, तो न्यू mobile number के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे आपने जो mobile number स्टार्टिंग में फिल किया है वो दिखाई देगा। अगर यहाँ पे कोई एडिट करना चाहते हैं तो एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ नया mobile number फिल करेंगे। कैप्चा फिल करके यहाँ पे ओटीपी से आप mobile number को वेरीफाई करेंगे। अगर कोई नया mobile number ऐड करना चाहते हैं तो वो mobile number यहाँ पे आप फिल करके कैप्चा फिल करके ओटीपी से यहाँ पे सबमिट करके वेरीफाई कर देंगे। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नीचे कॉर्नर में आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पे आपको एक स्लॉट मिल जाएगा, जिसमें आप डेट के साथ एक स्लॉट आप पे क्लिक करके नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपडेट की जो फीस है वो फीस पे करनी होगी। फीस यहाँ पे आप देख सकते हैं, फीस यहाँ पे आपको दिखाई देगी और नीचे आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर फाइनली अगर आप यहाँ पे सबमिट करना चाहते हैं तो आपको ओके का ऑप्शन मिल जाएगा और कैंसिल का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली आप फाइनल सबमिट करना चाहते हैं तो ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे पेमेंट के पेज पे आप जाएंगे। जैसे आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप पेमेंट पेज पे चले जाएंगे। यहाँ पे आपको सिलेक्ट पेमेंट मोड सिलेक्ट करना है तो हम ऑनलाइन सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद पे यू पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है credit card, debit card, net banking, UPI. तो हम यहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन क्लिक क्लिक करेंगे और मेक पेमेंट पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे पेमेंट जो कि पचास रुपये जो फीस है अपडेट की वो यहाँ पे आपको पे करनी होगी। यहाँ से आप यूपीआई चूज़ कर लेंगे, फ़ोन पे ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, गूगल पे, पेटीएम, यहाँ पे सारे ही यूपीआई दिए हुए हैं। कोई भी एक चूज़ करके आप पेमेंट फिफ्टी रुपीज़ का यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं और आप अपने Aadhaar card को घर बैठे ही ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लेकर अपडेट करवा सकते हैं।